Hello students, welcome to excellent English. Students, मैं आज आपको द नेकलेस पढ़ाने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, इस नेकलेस स्टोरी में एक लड़की होती है जिसका नाम होता है मटिल्डा। बच्चों, मटिल्डा सोचती थी कि मेरी शादी एक ऐसे इंसान से हो जो दौलतमंद हो, जिसके पास दुनिया की सभी चीज़ें हो और मैं ऐशो आराम की ज़िंदगी जी सकूँ। लेकिन स्टूडेंट्स, जैसा इंसान सोचता है वैसा उसके जीवन में कभी-कभी ही होता है। और आखिर में मटिल्डा की शादी एक ऐसे इंसान से हो गई जो एक क्लर्क था। बच्चों, मिस्टर लॉयजल एक क्लर्क थे office of the board of education के ऑफिस में, और उनकी जो सैलरी थी इतनी ज़्यादा नहीं थी कि वो ऐशो आराम की ज़िंदगी जी सके। बच्चों, मटिल्डा हमेशा अपने आप को उदास रखती थी और अपने आप को कोसती रहती थी कि मेरे घर का फर्नीचर अच्छा नहीं है, मेरे पास अच्छे अच्छे कपड़े नहीं हैं, मेरे पास अच्छी ज्वेलरी नहीं है। तो बच्चों, जो मिस्टर लॉयजल थे वो सोचते थे कि जो भी मेरे पास है वो मैं अपनी वाइफ को देकर इसको खुश रखूँगा। और he loved his pretty wife very much. He wanted to fulfil all her dreams, but Matilda always remain unhappy. बच्चों, एक दिन क्या हुआ, मिस्टर लॉयजल आते हैं घर पे और मटिल्डा से कहते हैं एक इनविटेशन आया है हमारे लिए और बड़ी मुश्किल से मुझे ये मिला है, तुम्हें इस पार्टी में चलना है। तो स्टूडेंट्स, मटिल्डा रेडी नहीं होती है। वो कहती है मेरे पास अच्छे कपड़े नहीं हैं, ज्वेलरी नहीं है, तो वो रोने लगती है। तो मिस्टर लॉयजल कहते हैं रो मत, आपकी कोई फ्रेंड है जिसे आप जानती हैं? तो वो कहती है तो वह कहती है कि मेरी दोस्त है जिसका नाम एम एम फॉरेस्टर है। तो स्टूडेंट्स, मटिल्डा जाती है एम एम फॉरेस्टर के पास और कहती है कि मुझे एक पार्टी में जाना है और क्या आपके पास कुछ नेकलेस हैं, तो मुझे कुछ दिनों के लिए उधार दे दो। तो स्टूडेंट्स, एम एम फॉरेस्टर एक सिंपलिसिटी महिला होती हैं और एक ईमानदार महिला होती हैं। वो अपनी ज्वेलरी की अलमारी खोलती हैं और उस बॉक्स में बहुत सारे नेकलेस होते हैं, तो उसमें से नेकलेस एक जो अच्छा लगता है वो मटिल्डा अपने लिए सेलेक्ट कर लेती है।
तो वो जो है उसको मटिल्डा को दे देती हैं mister Mrs M M Forester necklace दे देती हैं। मटिल्डा स्टूडेंट्स जाती है पार्टी में और बहुत खुश रहती है। सभी लोग उसको देखते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं और मटिल्डा को ये सब बहुत अच्छा लगता है। बच्चों, कुछ दिन, कुछ देर के बाद मटिल्डा जो है पार्टी से जब लौटने लगती है तो अचानक जब वो घर पहुंचती है तो देखती है कि उसके गले में नेकलेस तो है ही नहीं। तो बच्चों, मटिल्डा और उनके हस्बैंड मिस्टर लॉयजल बहुत परेशान हो जाते हैं। जिस कैब में वो सब आए होते हैं, उस कैब के पास जाते हैं और उसके आसपास ढूंढते हैं, लेकिन नेकलेस कहीं नहीं मिलता है। अब मटिल्डा और उनके हस्बैंड का जो जीवन है, बहुत ही डिफ़िकल्टी भरा हो जाता है। अब लॉइजल कहते हैं, कोई बात नहीं, आप परेशान मत हो, मैं इसकी जो है जगह आपकी फ्रेंड को दूसरा नेकलेस खरीद कर दे दूँगा। स्टूडेंट्स, मटिल्डा को और उसके हस्बैंड को इस लॉस्ट नेकलेस को रिप्लेस करते करते टेन प्राइम ईयर्स बीत जाते हैं और दस साल के बाद वो एटीन थाउज़ेंड फ्रैंक्स को जो है दे करके इस नेकलेस को ख़रीदते हैं और जो मटिल्डा के हस्बैंड होते हैं मिस्टर लॉयजल, वो हाई इंटरेस्ट रेट में किसी से पैसे बोरो करके लाते हैं और और उस नेकलेस को ख़रीद कर एम एम फॉरेस्टर को मटिल्डा वापस कर देती है। स्टूडेंट्स, अब मटिल्डा अपनी नौकरानी को छुट्टी दे देती है और अपनी नौकरानी को छुट्टी दे देती है और ख़ुद दूसरे के घरों पे जाकर काम करती है। उसके हस्बैंड मिस्टर लॉयजल दूसरी जगह जाकर एक्स्ट्रा वर्क करते हैं और इस तरह से उन दोनों का जीवन बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है और गरीब हो जाते हैं वो लोग। एक बार मटिल्डा की दोस्त जा रही होती है रास्ते में और मटिल्डा को पहचान लेती है और कहती है कि मटिल्डा, तुम तो पहचान में ही नहीं आ रही हो। तो बच्चों, मटिल्डा बताती है अपने सारे पीछे के बातों को। तो वो कहती है कि अरे, वो तो एक फॉल्स नेकलेस था, केवल 500 फ्रैंक्स का, और मुझे तुमने इतना महँगा नेकलेस 18,000 फ्रैंक्स और हाई इंटरेस्ट में इकट्ठा करके तुमने दे दिया। बच्चों, लाइक एंड सब्सक्राइब।
तो वो जो है थर्टी सिक्स थाउज़ेंड का नेकलेस खरीद कर मटिल्डा को दे देता है बच्चों।